हालो फ्रेंड्स बहुत बहुत स्वागत है आपका इस वीडियो क्लास में फ्रेंड्स इस वीडियो क्लास में डिसकस करेंगे फ्रेज देप्लिस्मेंट के कुछ नए पैटन के कोश्चन्स और ये कोश्चन्स बैंक पी और क्लर्ग दोनों ही एक्जाम के लिए काफी इंपोर रहेगा शभयम्हेटिकली करेक्ट करना है इसमें गलती हो सकती है एEM कि 100 सकता है अरThey आपको लगता है ये घुलिटिकली अलेडी सही तो क्यों सब्क्रिच को इसमें आपका अंसर होता है क्या है ऐक आप का अंसर होगा ठीक है तो यहां से यहां कराणेंगे रमेश बिलीप इन अब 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 एंड बोड ओपन डिसकेशन ओन एपरी पॉइंट बिफोर तेकिंग फाइनल डिसीजिजिए टो यहां पर देखिए सही कॉंबिनेशन क्या होता है एक तो होता है ओपन ओपन का मतलब होता है ट्रांस्परेंट जो चीज जिस च हम बोलते हैं ओपन और अबब बोड का आर्थ होता है honest तो बोड जो वर्ड है ये अबब के साथ जुड़ता है तो इसके यहां पर आपका जो सही selection होगा वो होगा second open and above board open and above board आप बोल सकते हैं तो second यहां पर आपका सही answer हो जाएगा इस तरीके से इन sentences को आपको करना होता ह देखें, नेक्स सेंटेंस हम देखते हैं, तो लाथी चार्ज और लाला लाच पतराय प्रूब्व दनेल ओफ लास्ट काफिन ऑफ बिटिश रूल इन इंडिया, देखें, लाला लाच पतराय पर ये आपने हिस्ट्री पड़ी है, तो लाला लाच पतराय पर अटैक किया था ब्रिटिसस ने और लाला लाच पदराय जो थे वो घायल हो गए थे तो उन्हों ने ये कमेंट दिया था कि मेरे उपर जो लाइठी चार्ज किया है ब्रिटिश गवर्मेंट ने वो क्या होगी वो नेल ओफ लास्ट कॉफिन होगी ये एक इडियम है ये कहा है ये प्रूबर है इसका मतलब होता है नेल का रत होता है एक्शली कील और कॉफिन जिसमें डेट बोड़ी को रखा जाता है ताबू जिसको हम बोलते हैं उसको हम बोलते कॉफिन ठीक है तो नेल इन दा कॉफिन का मतलब होता है कि कोई भी ऐसी चीज जिसकी वज़े से आपको फेलियर मिले ठीक है तो इसमें actually यहां पर off नहीं आएगा last nail in the coffin हम बोलते हैं तो last nail in the coffin the last nail in the coffin यह सही होगा यहां पर आपका ठीक है लाला लाच्पतराई ने कहा था कि बिटिसस ने जो अटेक किया है वो इनका आखरी अटेक होगा जो उनको fail कर देगा पूरी तरीके से the last nail in the coffin मरते समय नों ने कहा ता लाला लाच्पतराई ने कि it will be last nail in the coffin तो यहां पर आपका सही आंसर होगा third off इसमें नहीं आएगा nail off nail off the last nail in the coffin आपका यहां पर सही आंसर हो जाएगा अब देखे एक यह question है राजेश moved earth as well as heaven to pass the exam but he couldn't मतलब राजेश ने उसे exam को pass करने के लिए धरती और आसमान ये कर दिया लेकिन वो उसे exam को pass नहीं कर सका ठीक है तो इसके लिए जो idiom use होता है वो होता है heaven and earth earth as well as heaven जो होता है ये जो है ये गलत है इसके लिए हम use करते है heaven and earth यानि धरती और आसमान को एक कर देना यानि काफी मेहनत कर देना ठीक है तो यहाँ पर heaven को हम पहले बोलते है heaven and earth इसका सही answer यहाँ पर होगा इस तरीके से incentives को आपको करना होता है next question देखते है you really have to toil and moil to get a hundred percent marks in 12th exam तो toil का क्या रत है toil का रत होता है कड़ी मेहनत करना ठीक है toil और moil का रत भी होता है कड़ी मेहनत करना तो यह कीडियम है toil and moil और इसको इसी तरीके से हम use करते है toil and moil तो यहाँ पर इसमें toil पहले आता है क्योंकि है toil ज्यादा important है toil ज्यादा common word है ठीक है moil and toil जैसे यहाँ पर दिया है यह गलत होगा और इसमें नहीं आता toil moil नहीं आता ठीक है यह सारे option गलत है toil and moil toil and moil जो है वो इसमें सही answer है आपका और यहाँ पर आपका answer होगा no correction required next question देखते हैं our experience says that there are many slips between the lips and the cups sentence का मतलब क्या है sentence का मतलब यह है जैसे कोई भी हम final decision लेते हैं suppose हमने हम किसी भी project पर काम कर रहे हैं और हमें लगता है कि इस project यदि यह project सही तरीके से काम करता है तो इसमें इतना percent profit आ जाएगा लेकिन इसके बाब जूद भी काफी चीज़ें उसमें गलत हो सकती है जब आपका आपका आपने जो imagine किया था आपने एजियूम किया था उससे अलग हो सकता है ठीक है उसके बीच में कुछ slips हो सकती है कुछ इसको मोड़ सकती है तो उसी के लिए हम बोलते हैं तो इसमें आपका इसमें कि लोग is का बोलते हैं मेंनि स्लिप रिफ्लिदा कप अंड दर लिप कप भी श्ञूलर में आता है लेकिन कुछ लोग lips भी बोलते हैं तो कुल और यहां पर between का ही प्रयोग करते हैं before इसमें नहीं आता और इसमें कप पहले आता है many slips between the cup and the lip या lips तो यहां पर four आपका answer सही होगा ठीक है लिप या lips एक ही बात है लिप भी बोल सकते हैं लिप भी बोल सकते हैं तो four यहां पर आपका सही आंसर होगा next question देखते हैं देखिए यह हैं आपके double filler के question और इस तरह के question bank PO में और इस समय clerk में भी इस तरह के question पूछे जा रहे हैं तो इनको हम देखते है healthy skepticism skepticism का क्या मतलब है skepticism का मतलब है किसी व्यक्ति के उपर डाउट करना हर चीज के उपर डाउट करना ठीक है healthy skepticism a vital for any journalist ठीक है healthy skepticism एक अच्छी चीज होती है किसी भी जनलिस्ट के लिए तो वाइटल के साथ यहां पर कौन सा वर्ड जुड़ेगा वो आपको यहां पर लगाना है ठीक है अब देखिए यह काफी ट्रकी होते है स्पोटिंग डबल फिलर यदि आपको लगता है यदि आप एक option के वारे हैं पूरी तरीके से confident हैं तो second option आपका अपने आप ही सही हो जाएगा ठीक है और यदि पहले आप यहां देख लो कि यहां सही आ रहा है कि नहीं फिर आप यहां देख लो second वाला कि यहां सही आ रहा ठीक है तो आपको logic यह लगा सकते है कि given के साथ कौन सा word जा सकता है ठीक है अब एक idiom होता है give way to मतलब किसी के लिए रास्ता छोड़ देना मतलब किसी को आगे बढ़ने देना आप पीछे आ जाना और किसी को आगे जाने देना उसको हम बोलते है give way to तो यहां पर देखिए यूज हो रहा है नहीं पता लेकिन आपने logic से sentence को आप अपना सही कर सकते हैं अब देखिए यहां पर second में वे के साथ क्या है attribute तो attribute यहां पर इसलिए जाएगा क्योंकि attribute का अर्थ होता है कि personality का एक बहुत major part ठीक है personality trade जिसको हम बोलते है उसको हम attribute भी बोलते है तो यहां प पर आपका चुकि जर्नलिस्ट की बात हो रही है जर्नलिस्ट की personality की बात हो रही है कि उसकी personality का एक बहुत important part है healthy skepticism doubt करना लोगों पर ठीक है तो इस तरीके से यह आप logic लगाते हैं तो आप answer निकाल सकते हैं यह इसका सही answer हो जाएगा इसमें healthy skepticism a vital attribute for any journalist has given way to credulity और वर्स नाइबिटी इस सेंटेस का मतलब क्या है कि चुकि जर्लिस्ट healthy skepticism करते हैं और उस वज़े से थोड़े से credulis हो गये हैं मतलब हर चीज पर आसानी से बिलीब कर लेते हैं और नाइब वन गये हैं यह थोड़ा सा सेंटेंस का मतलब है और यहां पर आपका one first second third यहां पर सही answer हो जाएगा इस सेंटेंस को हम देखते हैं केजरी वालस about all kind of people तो और यहां पर हम देखते हैं about all kind of people became more and more and even if there was a grain of truth in any of them देखें टुथ हम किस चीज में देखते हैं टुथ हम देखते हैं जब हम किसी की उपर आरोप लगाते हैं तो हम यह पता करते हैं कि उस आरोप में कितनी सच्चाई है यहां पर टुथ की बात हो रही है ठीक है और देते हैं वो allegations लगाते हैं ठीक है statement भी हो सकता है लेकर allegation ज्यादा proper word होगा यहां पर किज्री वाल्स allegations about all kind of people क्योंकि यहां पर लिखाए all kind of people तो people के बारे में हम क्या देंगे statement नॉर्मली नहीं देंगे उनके उपर आरोप लगाएंगे ठीक है अगर statement देंगे भी तो statement के स attacking and even if there was a grain of truth in any of them there was just no evidence ठीक है evidence भी देखिए evidence किसमे होता है evidence जब हम आरोप लगाते है तो उस आरोप का एक evidence होता है कि वो सच है या गलत है ठीक है तो evidence जो word है वो allegation के साथ सही जाएगा और allegation चुकी सही है तो outlandish भी अपने आप सही हो जाएगा इस तरीके से sentences को आपको क होता है एकदम से bizarre एकदम से अजीव सा एकदम से अनोखा उसका मुलते हैं आउट लेंडिश तो यहां पर आपका four answer हो जाएगा अब देखिए sentence को देखते हैं every time विद्याबालन went about repeating entertainment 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 यह थोड़ा सा tough question है इस sentence का मतलब यह है कि बिद्याबालन जब भी स्टेज पर आती है और entertainment entertainment और entertainment बूलती है तो सारे जो audience होते हैं वो क्या हो जाते हैं वो definitely खुशी से पागल हो जाते हैं उनको अच्छा लगता है तो खुशी के लिए यहां पर एक word चाहिए और खुशी के लिए देखिए dark नहीं है hallucination नहीं है silence नहीं है enjoy नहीं है ठीक है अगर enjoy अगर यहां पर आए raptures मतलब बहुत जदा खुश हो जाना raptures एक होता है rapture जिसका मतलब होता है फटना या टूटना लेकिन raptures का मतलब होता है खुश खुश होना ठीक है तो यहां पर raptures word आपका सही होगा और quip का अर्थ होता है वोल्टेयर एक बहुत famous कभी थे English literature के तो ऐसा लगता है कि वोल् इद्यवालन जो entertainment entertainment बूलती है उसकी तुलना वोल्टेयर के comment से की गई है क्योंकि वोल्टेयर जो है बहुती famous poet है English literature के कुई का मतलब होता है एक witty remark देना ठीक है एक हाजर जबाब के अंदाज में witty remark देना तो यहां पर आपका यह first वाला जो option है यह सही हो जाएगा यहां देखते हैं whether one believes it or not there are still some people अब देखें यहां पर हम क्या बात कर रहे हैं कि हम चाहे विश्वास करें या ना करें there are still some people us अब यहां पर अस दिया है ठीक है तो पीपल कहां पर है पीपल सराउंडिंग अस है या पीपल अबाउट अस अधी मैं अब आवाउट अस बोलूंगा तो बिल्कुल गलत हो जाएगा ठीक है अब अब वस पीपल हमारे उपर हैं पीपल हमारे बारे में हैं पीपल पीपल मतलब इस चीठ को य react करें경े तो इसमें इसमें सही ऑप्सं क्या होगा लुगा पर हैं लोग बर्भा हमारे आसपास हैं ठीक है तो आसपास के लिए वर्ड kea अ क्या होगा सरांडिंग नहीं होगा बहुंट नहीं होगा अराौंड होगा ठीक है तो इसमें अरांड यहां पर जो होगा वो सही option होगा आप इसको बोथ भी देख लेते हैं बोथ सही है के नहीं वैसे यदि एक सही हो जाता है तो दूसरा अपने आप सही होगा क्योंकि दोनों ही option सही होने चाहिए अब देखे यहां पर हम क्या बोलना है है whether one believes it or not there are still some people around us who could have become powerful अब यहां पर देखिए both in strength and in financial means both in strength and देखिए both and जैसे neither or neither nor होता है either or होता है उसी तरीके से both के साथ end लगता है तो end यहां पर लगा हुआ है तो इसलिए यहां पर हम बोथ को लगा देंगे तो पांचबा जो option है वो दोनों ही logic पर fit बैट रहा है तो इस तरीके से आपको इन questions को करना है एक question और देखते हैं when politicians become and bureaucracy it is the media that people turn for some guidance इस sentence में हम क्या बोल रहे हैं इस sentence में देखिए यहां पर हम बोल रहे हैं कि it is the media that people turn for some guidance 다음路 us इसा हने को बिडिया की तरह फ्रोक करते हैं लोगवाग मीडिया की तरह फ्रोक हते हैं या मीडिया से अमीद लगा लगाते हैं कि मीडिया हमारे लिए कुछ कुछ करेगा ऐसा वो कप करते हैं जब विरोक्रेशी और पॉलिटीशेंस यह दोनों इनेक्टिव हो जाते हैं मतलब यहां पर और यहां पर दोनों ही जगे आपको नेगेटिव वर्ट चाहिए ठीक है तो पॉलिटीशेंस के लिए आप क्या लगा सकते हैं वीनल करत होता है करप्ट और वीरोक्रेशी जो होती है वो कैसी होती है वीरोक्रेशी के लिए देखिए करप्ट वर्ड उतना प्रॉपर नहीं है करप्ट वर्ड पॉलिटीशेंस के लिए ज्यादा प्रॉपर है बिरोक्रेसी जैसे जब जैसे आप कोई भी आपके पास प्रॉब्लम होती है, कोई भी आपकी शिकायत होती है, तो आप कहां जाते हैं, आप कलेक्टर के पास जाते हैं, कमिशनर के पास जाते हैं, ठीक है, पुलिस के पास जाते हैं, जो की बिरोक्रेसी के एक पार्ट है, ठी बिल्कुल सही है और politicians के साथ venal या corrupt word बिल्कुल सही है ठीक है तो इसलिए यहाँ पर second जो option होगा वो आपका सही answer आपका वन जाएगा तो इस तरीके से इसमें मैंने यह phrase replacement के 10 questions मैंने explain किये हैं और इसके बारे में अपना feedback आप देना मुझे बताना कि कैसा लगा आपको और यहाँ पर मैंने आप लोगों के लिए convenience के लिए सारे answers पी लिख दिये तो इनसे आप practice भी कर सकते हैं और इसका PDF भी मैं आपको कर दो देव सकते हैं तो you